Hello everyone, this is Sapna Singh and welcome to the channel Do Educate. बात करने वाले हैं एनटीपीसी की साइड से एक वैकेंसी आई है असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। एनटीपीसी मतलब National Thermal Power Corporation Limited. यहाँ से वैकेंसी आई है असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। पोस्ट की जो डेट है वो आप देख सकते हैं 24 फरवरी 2021 को ये पोस्ट रिलीज़ हुई है। इसके बाद देख लेते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म हम कब से कब तक भर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्टिंग डेट जो है भरने की वो है चौबीस दो दो हज़ार इक्कीस, मतलब चौबीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस से ये फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। और लास्ट डेट है अप्लाई की वो है दस मार्च दो हज़ार इक्कीस। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर बात की जाए तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए तीन सौ रुपये हैं। एससी, एसटी या फिर आप फिज़िकली हैंडीकैप हैंडीकैप्ड है कोई तो उसके लिए ज़ीरो है। अगर पेमेंट मोड की बात की जाए तो पेमेंट मोड आपका ई चालान के थ्रू भी आप कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग, ये तीनों आपके काम करेंगे। वैकेंसी के बारे में देख लेते हैं। टोटल वैकेंसी जो है वो 230 पोस्ट निकली है इसके लिए, जिसमें कि एक्सपीरियंस इंजीनियर के लिए भी पोस्ट निकली है और असिस्टेंट केमिस्ट के लिए भी पोस्ट निकली है। एक्सपीरियंस इंजीनियर की अगर बात की जाए तो इसमें आपके लिए जो डिग्री होनी चाहिए, जो Eligibility क्राइटेरिया है वो बीई बीटेक होना चाहिए और आपके 60% मार्क होने चाहिए। एक चीज़ इन्होंने इसमें और ऐड की है कि आपके पास एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं कर सकते। और एज लिमिट की यहाँ पे इन्होंने बात की है कि 30 साल मैक्सिमम एज लिमिट होनी चाहिए इसमें। असिस्टेंट केमिस्ट के बारे में देखा जाए तो इसमें एमएससी मांग रहे हैं केमिस्ट्री में, chemistry with 60% marks MSc होनी चाहिए केमिस्ट्री में और 60% अंक आपके होने चाहिए। और एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है, वो सिर्फ अगर पास कर ले रहे हैं एग्ज़ाम को, अगर उन्होंने पास किया हुआ है एमएससी तो फिर वो ठीक है, वो इस चीज़ के लिए एलिजिबल है। एज लिमिट इनके लिए भी सेम है, 30 साल। ब्रांच वाइज वैकेंसी देख लेते हैं। इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए टोटल वैकेंसी 90 है, मैकेनिकल के लिए 70 है, इलेक्ट्रॉनिक एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 40 और असिस्टेंट केमिस्ट के लिए 30 पोस्ट निकाली गई हैं। उसके बाद हमने स्टार्टिंग डेट देख ली थी, लास्ट डेट 10 मार्च 2021 है। और अगर फॉर्म फिल करना है तो फिल करने के लिए यहाँ पे आप NTPC career recruitment online 2021 पे जा सकते हैं, वहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। Thank you.